हेलो फ्रेंड नवर्शकार मैं हूँ अनिल मोर्या और आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल गोल्डेन शेर मार्केट में फ्रेंड अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब गर लीजिए और उसके बाजो में बेल आइकन होगा उसको फ्रेस कर दीजिए ताकि हमारे जो भी नहीं ने वीडियो अप्लोड हो आपको आसानी से मिल जाए तो फ्रेंड इस चैनल पर मैंने कई सारी वीडियो अप्लोड किया है अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आप उन वीडियो को चैनल के थ्रू या फिर उसका लिंक मैंने दे रखा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहां से आप जाके देख सकते हैं तो फ्रेंड इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि स्टॉक स्प्लिट क्या होता है और आईसर मोटर ने अभी अभी स्टॉक स्प्लिट दिया है उसके बारे में बताने वाला हूं और आईसर मोटर के बारे में बताने वाला हूं और उसके कुछ डिटेस दिखाने वाला हूं कि अगर आपने एक लाख रुपे इन्वेश्ट किया होता तो आज करीब करीब वो 16 करोन बन गया होता यहनि 20 सालों में एक लाख रुपए इन्वेस्ट करने से 16 करोर बन सकता है यह मैं आपको आईसर मोटर की जो भी हिस्ट्री रही है उसके बारे मैं बताने वाला हूँ हैरसे देख रहें हैं याणि स्टॉक को स्प्लिट कर देना याणि सेर्स के भाउweek को या फिर नंबर अप्कार को स्ब्रिट कर देना और वहाँ पे number up sales को उस ratio में बढ़ा देती हैं, तो इसी तरह से friends stock split भी होता है, stock split में यहाँ पे company क्या करती है, कि अपना जो उस company के face value होता है, उस face value को भी split कर देती है, यानि अगर company का face value मालो 10 रुपए चल रहा है, अगर company अनौन्स कर दिया कि मैं 1-1 के ratio में stock split कर रहा हू तो company का करेगा, face value जो है 10 की जगे पे 5 हो जाएगा, और जो sales का भाव है, अगर 1000 रुपए था तो 500 रुपए हो जाएगा, और आपके पास 100 sales थे, तो आपके पास 200 sales मिल जाएगे आपको, यानि एक sales के बदले में, एक sales आपको free मिल जाएगा, लेकिन sales के भाव उसी ratio में वह पासानी से सहन में आ जाएगा, तो bonus में खली क्या होता है, company यह जो face value होता है, इसको divide नहीं करता है, इसको split नहीं करता है, लेकिन stock split में, जो company के face value होती है, जो stock की face value होती है, उसको भी split कर देती है, तो यहाँ पे पूरी तरह से, जो भी, जितने भी number आप sales company के पास होते है वो sales है, वो जो number आप sales है, वो double या triple हो जाते है, जिस ratio में company stock को split करती है, मालोग company के पास 10,000 करोण total sales थे, तो अगर 11 के ratio में split करती है, तो वो 20,000 करोण sales हो जाएंगे, तो इस तरह से company जब अपने stock को split करती है, तो वहाँ पे number आप sales बढ़ जाते है, और stock की जो price है, वो ग टॉक ने पहली बार allowance किया है, तो उसके बारे मैं आपको details example को भी लेकर, example लेकर उसको मैं समझाओंगा आपको, तो friends उमीद करता हूँ, आपको stock split क्या होता है, यह समझ में आ गया होता है, तो friends आई है, हम आईसर मोटर की तरफ चलते हैं, तो friends जैसा कि हम जानते हैं, आई अईसर मोटर की हो सबसे costly है, तो अईसर मोटर जो है Royal Infilt के लिए अच्छा कासा जाना जाता है, आपने Volvo का नाम सुना रहेगा, Volvo के लिए अईसर मोटर जाना जाता है, और आईसर मोटर की देर सारे trucks या फिर TRAXERS आइसे गारिया है, तो आईसर मोटर कंपनी के मामले में देखेंगे तो काफी अच्छी company है और काफी त्थे रेंज के इसके पुड़क्ट भी है जिसकी वजह से यह इस टॉक ने बहुत अच्छा ग्रोथ किया है तो इस टॉक ने कैसा और किस तरह से ग्रोथ किया है तो मैं आप लोगों को इस टॉक के चाठ बेकर लेके चलता हूं जहाँ पर मैंने investing.com पर यहाँ पर मैंने चार्ट open कर लिया है इसका और इसको हम देखेंगे तो friends यहाँ मैंने इसको monthly चार्ट लगा लिया है यहाँ पर और इसको मैं तुरह सा जुम्मीन करके आपको दिखाता हूँ तो friends अगर हम देखेंगे यह stock जो है around 2000 के आसपास इस stock की जो price थी near about 20 रुपए के आसपास थी और 2010 के आसपास देखेंगे तो friends यह 1000 के आसपास इसका भाव था लेकिन 2018, 2017, 2018 के आसपास देखेंगे तो friends इस stock ने करीब 33,000 के आसपास high बनाया था उसके बाद अभी यह जो COVID-19 के इसमें situation में भी यह फिर से इसने 12,000 का low बनाया और वापस से friends अभी यह करीब करीब 21,000 का high बनाया है यानि COVID-19 के बाद यह 12,000 का low बनाने के बाद इसने 21,000 का यह डबल के आसपास return दिया है तो friends अगर हम यहाँ पे आईसर मोटर्स के return की बाद करेंगे यानि अगर हम 2000 में अगर invest किये होते आईसर मोटर में और यहाँ फिर 2010 में किये होते तो हमें कितना return मिलता था इसके बारे में हम देख लिते हैं अब मैंने friends एक excel seat बना लिया है यहाँ पे देखेंगे अगर हमने 2002 में invest किया होता तो आज हमको return यहीं 2018-2020 में हमको return कितना मिलता था friend 2022 की बात करेंगे तो company के stock का भाव था 20 रुपे और अगर हमने 10,000 रुपे के sales लिये होते यानि 20 रुपे के भाव से 2002 में 500 sales हमको मिलते थे अगर हम 500 sales लेके hold किये होते और 2010 की बात करते तो 500 यानि 10,000 investment हमारा total 5,000,000 रुपे investment बन सकता था यही friends अगर हम बात करेंगे 2018 में अगर 2018 में यहाँ पे हम sale करते थे तो near about 1,60,000,000 रुपे आपको return मिलता था यानि आप अगर 10,000 रुपे invest करते थे 2002 में तो 2018 में आपको near about 1,60,000,000 रुपे मिलता था इस कमपनी के बुलेट या इस कमपनी के गाड़िया खरीदी भी होंगी उससे उतना ज़दा इंकम नहीं कर पाए होंगे अगर उस समय 10,000 रुपए के मात रूस कमपनी का सेयर्स ले ले होते तो तो फ्रेंड्स अगर हम यहीं इन्वेश्मिन को थोड़ा बला एता है या एक लाग रुपए इन्वेश्मिन कर देते हैं तो 20 रुपए के भाव से 2002 में 5000 सेयर्स मिलता था और यहां पे आपको 2010 की हम बात करेंगे तो नीर अबाउट 50 लाख रुपए आपको रिटरंस मिलता यांनि कितना हैवे रिटरंस दिया है इस इस डिटाउट ने जीए बात करोःट करेंगे तो खरीब करीब 3 लाख रुपए का दिविडेंड दिया है इस 500 सेयर्स के पीछे तो friends इस तरस आप समझ सकते हैं कि इस company ने कितना high returns दिया हुआ है इसके हम चार्ड पे भी हमने देख लिया है एक बार हम वापस से चार्ड देख लिते हैं यहां friends देखेंगे तो जैसे मैंने बताया आपको 2002 में इसने करीब 20 रुपए का लोग बनाके 2010 में करीब 1000 का 1000 रुपए का भाव था बात में यह high बनाया 2015 के आज पास ने 21,000 का high बनाया था उसके बाद 33,000 का high बनाया और अभी यह COVID-19 में 12,000 का लोग बनाके वापस से 21,22,000 चल रहा है तो फ्रेंस टॉक ने अच्छा काफी अच्छा का सा रिटर्न देखा दिया हुआ है और इस कंपनी का हम फंडामेंटल भी देख लेते हैं फ्रेंस कंपनी के फंडामेंटल की हम बात करते हैं तो इस कंपनी का जो मार्केट कैपिटल है करीब 59,000 करोड है यानि कंपनी लारज़ केप में आती है कंपनी की בכ value की बात करेंगे तो 3653 है और उसके बाद फ्रेंस आरोसी की बात करेंगे तो 24% का आरोसी है उसके बाद हम यहाँ पे कंपनी के debit की की बात करेंगे तो 44 यानि 45 की आसपा स्टॉक का पी है और इसका इंडस्टी P की बात करेंगे तो करीब 45.6 या नी इंडस्टी P और स्टॉक P लगब लगब सेम है और फ्रेंड स्टॉक के बारे में बात करेंगे तो इसने यह भी एक साल के अंदर 12,450 का लो बनाया और 23,5450 के आसपास हाई बनाया पूरा 52 वेक हाई लो देखेंगे तो तो नियर बाउट इस टॉक जो है 52 वीक हाई के आसपास टेट कर रहा है इस समय फेस वैलू की बात करेंगे तो फ्रेंड 10 रुपए का भी इसमें फेस वैलू है holding की बात करेंगे तो promoter holding जो है 49% 49.28% से और फ्रेंट की बात करेंगे तो तो 49 करोन का debt है यानि debt की बात करेंगे तो friends ये company जो है virtually debt free company है यानि stock को आप virtually debt free company बोल सकते हो यानि इस company उपर debt नहीं है तो fundamentally देखेंगे तो friends कापी अच्छा stock है और उसके बार और भी आगे इसको हम इसके results के बारे में देखते हैं तो यहाँ पर हम quarterly results की बात करेंगे तो जो अभी 2020 मार्च में कापी अच्छा result था है इसका कापी अच्छा results रहा है 2017 से लेके 2020 मार्च तक 2020 में यह जो इनका sales है काफी डाउन हो गया आल्मोस 60-70 परसेंट यहाँ पर डाउन हो गया है तो अगर फ्राफिट की बात करेंगे अभी तक काफी अच्छा रहा है लेकिन यह जो अभी हम बात करेंगे COVID-19 के quarter में या इस quarter में जुन जुलाई quarter में देखेंगे तो करीब यह जो है loss में आ गया है कंपनी तो फ्रेंट्स यह situation जो COVID-19 था तो इसको हम consider नहीं करेंगे क्योंकि सारे श्टॉक यहाँ पर इसी यही condition है सभी श्टॉक्स का तो अगर हम फ्रेंट्स annual returns की बात करेंगे तो यह काफी देखो 2018 में जो 63 करोड का profit था और जो की बढ़के अभी करीब करीब 800 या 1300 करोड हो गया है तो profit भी काफी अच्छा है इनका बढ़ रहा है यह company जो है growth में है ओके और जैसा कि मैंने बताया आपको company के पास कर्ज नहीं है यह virtually free company है तो fundamentally भी काफी अच्छी company है और फ्रेंट्स अगर हम इसके जो जैसा कि मैं जो भी आपको good news देने वाला हूं कि stock के बारे में कि यह stock ने अभी तर अभी जो good news दिया है जो changes होने वाला उसके बारे मैं आपको बता देता हूं तो फ्रेंट्स मैं आप आइसर मोटर के stock पर आगया हूं money control पर और यहां पर हम एक यहां पर देखते हैं कि इस stock ने जो है अभी stock split announce किया है यहां पर split summary दिया हुआ है यहां पर देखिए आइसर मोटर है जो last split the face value of its shares from 10 rupees to 1 rupees यानी company का जो face value था 10 रुपए उसने अभी 1 एक रुपए उसका face value होने जा रहा है यानी company ने क्या किया है दस ये 1 और 10 ratio में अपने stock को split कर रहा है यानी आपको 10 गुना shares जादा मिलेगा लेकिन जो stock का price है वो 10 गुना से drop होने वाला है यानी friends यहाँ पे sales का भाव चल रहा है 2700 के आसपास तो ये sales के भाव इसका जो एक सिस्प्लिश डेट है 24 यानी 28 अभी है ये date जो है कल का ही कल का ही date है आपको कल परसों में ये sales का भाव 2700 से 200 रुपए मिलने वाला है यानी 2200 के आसपास इस sales का price कल या परसों से रहने वाला है तो friends आपको ये stock काफी system मिलने वाला है आप इसको चाहे तो investment purpose से long term purpose है अगर आपको तो इस stock को खरीज सकते हैं तो यहां पर friends जो भी stock के बारे में था आईसर मोटर के बारे मैं आपको बताया काफी अच्छा stock है return भी काफी अच्छा दिया है और अभी ये पहली बार अपने stock को split करने जा रहा है आज तक इसने bonus भी नहीं दिया है dividend की friends बात करेंगे तो dividend stock ने काफी अच्छा dividend भी दिया है यहां पे 1250% 1250% 1100% ने dividend भी काफी अच्छा दिया है stock ने तो dividend दिया है अभी इसने split कर दिया तो आप इस sales को खरीज सकते हैं तो friends यह था जानकारी जो मुझे आपको देना था आईसर मोटर के बारे में तो काफी अच्छा stock है आप इसके उपर long term view है तो आप इसके उपर investment भी कर सकते हैं fundamentally अच्छी है टेक्निकली अच्छी है तो आप इसके उपर investment करना है long term का view है तो आप इसके उपर कर सकते हैं में ताकि maximum लोग इसको utilize कर सके और आपको किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं मैं आपके लिए उस टॉपिक पर वीडियो बना दूंगा तो friends अगर आपने हमारे social media के चैनल सगर जोइन नहीं किया है अभी तक तो आप उनको join कर सकते हैं जिसका link हमने यहां पर description box में दे रखा है ओके friends thank you